धन वैभव, दाम्पत्य जीवन, ग्रस्त सुख, क्या आपकी गर्लफ्रेंड आपकी वाइफ बनेगी, आपका बॉयफ्रेंड आपका हस्बैंड बनेगा, या आपका अफेयर अनसक्सेसफुल रह जाएगा? क्या आप ज़िंदगी में तरक्की करेंगे, भौतिक सुखों को एंजॉय करेंगे, लग्जरी कंफर्ट्स को एंजॉय करेंगे? इन सब डोमेन्स के जो प्लैनेट हैं उनका नाम है वीनस, यानी कि शुक्र। शुक्र अपना साइन चेंज करने जा रहे हैं, एग्जाल्टेड साइन पाइसिस को छोड़कर एरीज साइन में ट्रांजिट करेंगे 25 APRIL 2024 से 19 MAY 2024 तक। हेलो लेडीज एंड जेंटलमैन, नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम, दिस इज AMMIT KAPUR। दोस्तों, आज मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं भौतिक सुख और दाम्पत्य जीवन के प्लेनेट शुक्राचार्य, दैत्य गुरु शुक्राचार्य के ट्रांजिट के बारे में, जो कि 25 APRIL को होने जा रहा है। देखिए, शुक्र जो है हर हिसाब से कलयुग में आपके भौतिक सुखों को रिप्रेजेंट करता है, आपके कंफर्ट्स को रिप्रेजेंट करता है, आपके दाम्पत्य जीवन, सेक्सुअल लाइफ, आपका भौतिक सुख, आपका हम बोल सकते हैं आपकी सुंदरता, आपकी ब्यूटी, आपकी चार्मनेस, आप कितने हैंडसम हैं। क्या आपका अफेयर चल रहा है पिछले 5-7 सालों से, तो वो अफेयर क्या शादी में कन्वर्ट होगा या नहीं होगा, ये सब शुक्र के डोमेन है। कई बार आपने सुना होगा कि स्कूल टाइम से ही अफेयर था, फिर कॉलेज में भी रहा और कॉलेज के बाद शादी हो गई, उसके बाद 2-3 बच्चे हो गए। आज की डेट में वो कपल जो है बड़ी अच्छी ज़िंदगी रन कर रहा है, क्योंकि हॉरोस्कोप में वीनस जो है वो राहु केतु से पीड़ित नहीं है, या सूर्य से कंबस्त नहीं है, या मंगल के साथ शुक्र की युति नहीं है। अगर आपके बर्थ चार्ट में वीनस 2 नंबर यानी कि Taurus sign, 7 number Libra sign या 12 नंबर पाइसिस साइन में है और राहु केतु की कोई भी 5वीं, 7वीं या 9th आस्पेक्ट शुक्र के ऊपर नहीं है, या शुक्र सूर्य के साथ, चंद्रमा के साथ, मंगल के साथ या केतु के साथ कंजक्शन में नहीं है, तो आपका दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा जाएगा, छोटी उम्र में आपकी शादी हो जाएगी। अगर शुक्र आपका 4 number Cancer, 5 number Leo, 6 number Virgo, 9 number Sagittarius का है, तो डेफिनेटली आपकी शादी में, मैरिटल लाइफ में प्रॉब्लम्स आएंगी। देखिए, दो चीज़ें हैं, एक तो वीनस किस हाउस में प्लेस्ड है वो, दूसरा वीनस किस प्लेनेट के साथ कंजक्शन में है। अगर डिग्री कली शुक्र सूर्य के साथ 7 डिग्री के घेरे में आ रहा है, 7 डिग्री के you know घेरे में आ रहा है, तो मैरिटल लाइफ में बड़ी प्रॉब्लम्स आएंगी। स्किन डिजीज़ आपको रह सकता है, या आपके शरीर में पानी जो है वो कम हो सकता है, या हम बोल सकते हैं स्किन प्रॉब्लम हो जो है वो शादी के बाद आपकी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। दंपत्य जीवन अच्छा नहीं जाएगा, स्पाउस के साथ अच्छी नहीं बनेगी। लेकिन ऐसे लोग जो होते हैं बहुत ज़्यादा आर्टिस्टिक नेचर के होते हैं। ये भी मैंने देखा है कि अगर सूर्य शुक्र इकट्ठे हैं और डिग्री कली साठ डिग्री से दूर है, दस बारह डिग्री का कंजक्शन है, तो ऐसे लोग जो हैं वो फिल्म इंडस्ट्री में भी देखे जाते हैं, बॉलीवुड हॉलीवुड में भी होते हैं, इन्फ्लुएंसर होते हैं, यूट्यूबर होते हैं, या लोगों को अट्रैक्ट करने की पावर ऐसे लोगों के अंदर बड़ी गजब की होती है। लेकिन सूर्य और शुक्र का नियरेस्ट कंजक्शन नहीं होना चाहिए। मेरी बातों को आप गौर से सुने। जो लोग स्टडी करना चाहते हैं एस्ट्रोलॉजी की, एस्ट्रोलॉजी को सीखना चाहते हैं, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी एक डीप साइंस है। 25 इयर्स हो गए हैं मेरे को एस्ट्रोलॉजी में और still I am a student of astrology. तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ, अगर सूर्य और शुक्र सात डिग्री के घेरे में हैं तो शुक्र कंबस्त हो जाएगा, उसका इम्पैक्ट आपके गृहस्थ सुख, दाम्पत्य जीवन, लग्जरी, भौतिक पैसा, इन सब चीज़ों में पड़ेगा। लेकिन अगर सूर्य और शुक्र 11-12 डिग्री के, 13-14 डिग्री के घेरे में है, दूर है शुक्र सूर्य से, कम से कम 10 डिग्री से दूर है, तो आपकी मैरिटल लाइफ में इतना बुरा प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन फिर भी आपको अलर्ट होकर चलना होगा। और ऐसे लोग इन्फ्लुएंसर, बॉलीवुड, हॉलीवुड से आ, पैसा कमाने वाले या एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से जुड़कर कुछ ना कुछ पैसा अर्न करते हैं। अब मंगल शुक्र की अगर युति होगी तो ऐसा नेटिव शुक्र से मांगलिक हो जाएगा। अब देखें मांगलिक भी दो तीन तरह के हैं, एक तो लगन से मंगल कहाँ पर है, और दूसरा चंद्र राशि मून साइन से मंगल कहाँ पर है, तीसरा वीनस से मंगल कहाँ पर है, क्योंकि दाम्पत्य सुख का जो डोमेन है वो वीनस के पास है। अगर शुक्र और मंगल की युति है, चाहे वो मेल है चाहे वो फीमेल है, सॉरी टू से ऐसे लोग करेक्टरलेस होंगे, ऐसे लोग अपनी वाइफ के प्रति या अपने हस्बैंड के प्रति ऐसी लड़कियां वफादार नहीं होंगी, मल्टीपल अफेयर्स होंगे, शादी से पहले भी शादी के बाद भी, मैरिटल लाइफ में प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ेगा। Egoistic nature, stubborn nature spouse को लेकर बहुत ज़्यादा होगी अगर वीनस और मार्स का कंजक्शन होगा, यानी कि शुक्र और मंगल की अगर युति होगी। अब यही शुक्र और केतु की अगर आप युति लगा लें आपके बर्थ चार्ट में, किसी भी ज़ोडिएक साइन में किसी भी हाउस में है, लेकिन वो सात डिग्री के अंदर है, तो आपकी सेक्सुअल लाइफ ज़्यादा अच्छी नहीं जाएगी, आपके स्पाउस के साथ रिलेशनशिप ज़्यादा अच्छे नहीं होंगे, किसी कारण आपको स्पाउस से दूरी में रहना पड़ेगा। हो सकता है पैसा बनाने के लिए आपका स्पाउस इंडिया में, आप यूएस में जॉब कर रहे हैं, पाँच सात साल दस साल जवानी के पंद्रह साल वहीं निकाल दिए पैसा कमाते, पंद्रह सालों में पंद्रह बार मिले, साल में एक महीने के लिए आए, मिले और वापस चले गए। अगर शुक्र केतु इकट्ठे हैं तो something is there which will create a you know बैड सिचुएशन और you can say there is a chances for separation, divorce होना, सेपरेट होना, या कार्य व्यवसाय के संबंध में स्पाउस आपका इंडिया में है, हस्बैंड लंदन में है, हस्बैंड दुबई में है, हस्बैंड अमेरिका में है और वो साल में एक दो बार मिलते हैं, इसको भी हम सही तरीके से वैवाहिक सुख नहीं मानते। शुक्र का केतु के साथ बैठना हॉरोस्कोप में आपको आइसोलेट करता है अपने स्पाउस के साथ, आपको डिटैच करता है अपने स्पाउस के साथ। शुक्र केतु का कंजक्शन ऐसे लोगों में सेक्सुअल पावर बहुत होती है, सेक्स करने की प्रवृत्ति बहुत होती है, चरित्र ज़्यादा अच्छा नहीं होता, लेकिन ऐसे लोग जो होंगे वो बहुत ज़्यादा जिसको बोलते हैं कि स्पाउस के मामले में अनलकी होंगे, दाम्पत्य जीवन के मामले में अनलकी होंगे। अफेयर्स हो सकते हैं, लिविंग रिलेशनशिप में रह सकते हैं, जहां पे फेरे लिए नहीं वहां पे प्रॉब्लम आई नहीं, क्योंकि Venus Ketu is in conjunction. So शुक्र का आपके बर्थ चार्ट में बहुत बड़ा रोल है गाइस। वीनस अपना साइन चेंज कर रहे हैं 25 APRIL 2024 को, पाइसिस को छोड़कर एरिस में जा रहे हैं। 19 मई तक वीनस जो है वो एरिस में ही गोचर करेंगे। 25 APRIL से 1 मई तक गुरु और शुक्र की युति हो जाएगी, लेकिन गुरु डिग्री के लिए बहुत आगे बढ़ चुके हैं तो इसको सही तरीके से हम कंजक्शन या युति में नहीं लेंगे। तो 25th APRIL to 19th May Venus, uh, transit in Aries sign ruled by Mars, क्योंकि जो एरिस साइन है उसके जो लॉर्ड हैं वो मार्स हैं। अब मैं अपने नए व्यूवर्स को ये बता दूं कि मेरी प्रेडिक्शन आपके असेंडेंस के बेस पर है। लगन राशि को अपने माइंड में रखें, मेरे वीडियोस को सुने, you will definitely get some information related to Venus transit in Aries sign. अब बात करते हैं CAPRICORN की। देखें शुक्र का गोचर आपके फोर्थ हाउस में होगा, टेंथ हाउस की लॉर्डशिप है, फिफ्थ हाउस की लॉर्डशिप है, फोर्थ हाउस में वीनस का गोचर होगा। कंफर्ट्स पे आप पैसा खर्च करने वाले हैं 25th APRIL 2024 ऑनवर्ड से 19th मई 2024 तक you will spend lot of money in comforts. नई गाड़ी आप बाय करेंगे, नई प्रॉपर्टी आप बाय कर सकते हैं। मदर की हेल्थ थोड़ी मैटर ऑफ कंसर्न है, मदर के साथ ताल्लुकात अच्छे ना होंगे। प्रोफेशनली ग्रोथ यहाँ पर बहुत अच्छी रहेगी। शुक्र की सप्तम दृष्टि टेंथ हाउस पे अपनी खुद की राशि पे होने की वजह से आपको फाइनेंस बहुत अच्छा मिलेगा, बिजनेस में सक्सेसफुल रहेंगे, ऑल इन्वेस्टमेंट्स फ्रूटफुल रिजल्ट्स देंगी, फादर की हेल्थ अच्छी हो जाएगी, फादर के साथ ताल्लुकात अच्छे हो जाएंगे। Venus transit in fourth house, seventh aspect is in tenth house, which will be a biggest game changer for you in the terms of your profession. Job में है तो अचानक आपकी प्रमोशन, इंक्रीमेंट या एडिशनल सोर्स ऑफ अर्निंग यहाँ पे जनरेट होंगे। So overall Venus is a very beneficial planet and this transit of the Venus in your fourth house will bring lot of comforts, lot of name fame with lot of money and your business will be expand. Investor है, बिजनेसमैन है तो बिजनेस को बढ़ा सकते हैं, अच्छा खासा मुनाफा, क्योंकि त्रिकोणा भाव का मालिक केंद्र में गोचर करेगा और सप्तम दृष्टि से केंद्र के दूसरे घर को देखेगा, तो डेफिनेटली यहाँ पर आपको गेन्स CAPRICORN देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं AQUARIUS ASCENDANT की। AQUARIUS आपके लिए थर्ड हाउस में वीनस का गोचर होगा।
आपके हॉरोस्कोप के हिसाब से नाइन्थ हाउस में वीनस का साइन पड़ता है जो कि भाग्य का घर है, और सप्तम दृष्टि से थर्ड हाउस से शुक्र नाइन्थ हाउस को देखेंगे। किस्मत आपके फेवर में होगी। 25 APRIL 2024 से 19th मई के बीच you will mint lot of money. Short distance, long distance journey fruit very beneficial for you. You will enjoy name, fame, prosperity. Health, wealth will be excellent. You will generate lot of profit through communication. आपके कम्युनिकेशन स्किल्स बड़े इंप्रूव हो जाएंगे। People get attract from you. आपकी पर्सनालिटी में गजब का निखार आएगा और ये सारा टाइम फॉरेन रिलेटेड एक्टिविटीज आपको लाभान्वित करेंगी। विदेशी किसी कंपनी में जॉब करते हैं, प्रमोशन इंक्रीमेंट होगा। आईटी से जुड़ा होकर कार्य करते हैं, आईटी इंजीनियर हैं या किसी किस्म का आप सॉफ्टवेयर हार्डवेयर डेवलपर हैं, then Venus transit in your third house will brings lot of lot of money and promotion and increment. Communications के थ्रू धन लाभ होगा या कम्युनिकेशंस के थ्रू कोई बड़ा ऑर्डर आपको मिल सकता है। Venus transit in your third house is an excellent time for you for making money. Your debts will clear, your health will be fine, relationship with your younger siblings will be improved, or your friends will support you, or you may support your friends. So this will be a good time for you, Aquarius. अब बात करते हैं पाइसेस की। पाइसेस एट्थ हाउस की लॉर्डशिप जो है वो वीनस के पास है। वीनस की थर्ड हाउस की लॉर्डशिप और एट्थ हाउस की आपके लगन के लिए वीनस योग कारक नहीं है। सेकंड हाउस में वीनस 25th ऑफ APRIL 2024 से 19th मई 2024 तक ट्रांजिट करेंगे। वीनस का गोचर आपके सेकंड हाउस में होगा। काल पुरुष की कुंडली में Venus is very comfortable in second house. मैंने वीडियो के स्टार्ट में ही बोला था कि वीनस सेकंड हाउस और सेवंथ हाउस काल पुरुष की कुंडली में वीनस के ऑन हाउसेज हैं। तो by the grace of God कि वीनस जब आपके सेकंड हाउस में 25 APRIL ऑनवर्ड से ट्रांजिट करेंगे तो अच्छा खासा धन लाभ आपको होगा। शॉर्ट डिस्टेंस जर्नीज आपके लिए बड़ी फ्रूटफुल रहेंगी। इन लॉज से कोई बड़ी सपोर्ट आपको मिलने वाली है। मैरिटल लाइफ में कुछ पॉजिटिव मूवमेंट, कुछ रस जूस, स्पाउस के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करना, रिश्ते में फ्रूट बन के बाहर निकलना। देखिए एक फ्रूट होता है, एक फ्रूट का जूस होता है। फ्रूट, शादी का मतलब फ्रूट मिल गया, अब उसमें से जूस कैसे निकालना है वो आपका रिलेशनशिप है। तो वीनस का गोचर सेकंड हाउस में आपके फ्रूट में से जूस निकलेगा। आई मीन टू से आपका रिलेशनशिप और ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा और इस टाइम में आपको आपके इन लॉज से बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलेंगी, बहुत अच्छी सपोर्ट आपको इन लॉज से मिलेगी। स्पिरिचुअल गुरु हैं, लेक्चरार हैं, टीचर हैं या किसी इंस्टीट्यूट को रन करते हैं एजुकेशन से संबंधित, तो ये टाइम बड़ा अच्छा है। आपको क्रिएटिव फील्ड से जुड़े हुए हैं तो ये टाइम बड़ा अच्छा है। शोध से संबंधित कार्य करते हैं तो टाइम बड़ा अच्छा है, क्योंकि सेकंड हाउस से सेवंथ एस्पेक्ट एट्थ हाउस पे पड़ेगी तो यहाँ पे लॉटरी लगने तक के योग या अचानक धन प्राप्ति इन लॉस की तरफ से कोई बड़ी सपोर्ट मुझे यहाँ पे बनती हुई दिखती है। मैरिटल लाइफ अभी भी डावाडोल है, लगन में राहु है, ऊपर से 23 APRIL को तो मंगल भी वहां पर पहुंच जाएंगे, अंगारक योग का निर्माण होगा, सप्तम भाव में केतु है। मैरिटल लाइफ में अभी भी प्रॉब्लम है, लेकिन इन लॉस की वजह से मैरिटल लाइफ आपकी कुछ पॉजिटिव रहेगी। So overall this is average transit for you. Family की सपोर्ट आपको मिलेगी, बड़े बुजुर्गों की सपोर्ट आपको मिलेगी, कुछ सेविंग्स आपकी बढ़ेंगी।
यहाँ पर काफ़ी चीज़ें आपकी पास्ट मंथ से कुछ अच्छी होने वाली हैं PISCES. बहुत ज़्यादा अच्छी तो मैं नहीं कहूँगा, but you will be on better position. So stay cool man. Thank you for watching my video, thank you for your love. नमस्कार, सत श्री अकाल, सलाम, जय हिंद।